पालक मंत्री अजित पवार के देहु में हुए अपमान से नाराज होकर अमुल मिटकरी ने निप्रतिक्रिया व्यक्त की है उन्होंने कहा कि मैं देविंद्र फड़नवीस का निशेद करता हूँ क्योंकि वो एक लालची इंसान है अजित पवार का अपमान पुरे महराश्च का अपमान है अजित पवार का अपमान बीजेपी की और से जान बुच कर किया गया है ऐसा अमुल मिटकरी ने कहा है प्रधन मंतरी शिरिक शेत्र देहु में शीला मंदिर के उद्गाटन प्रसंग में शामिल हुए संतत उकराम महराज और वारकरी संप्रदाय का सम्मान करना यह उनकी मंशा थी जिसके लिए मैं वारकरी होने के नाते उनकी आभार मानता हूँ लेकिन प्रोटोकॉल के अनुसार पूने के पालक मंतरी मावल के विधायग और स्थानी कामदार इनको निमंतरित ना करना और पालक मंतरी स्टेच पर उपस्तित होकर भी जान बुचकर उन्हें भाशन ना करने दिना यह अपमान जनक बात है यह भाजपा की ओर से जान बुचकर किया है जिसके पीछे विरोधी पक्षन निता देवेंद्र फणनविस का हाथ है यह फणनविस की लालची प्रोरूत्ती है अमुल मिटकरी का कहना है कि अजित पवार देवेंद्र फणनविस जैसे नहीं है अजित पवार का सोभा उनकी कारिय प्रनाली उनका भाशन अभ्यस पूर्वक होता है जबकि फणनविस के भाशन में जाती भेद दिखता है तुकराम महाराज की भूमी पर खड़े रहकर उनी की सीख का अपमान बीजेपी ने किया है अजित पवार का अपमान यह पूरे महाराश्टर का अपमान है अगर देवेंद्र फणनविस और प्रधान मंत्री मोदी ने माफी नहीं मांगी तो परिणाम अच्छे नहीं होंगे उन्हें वार करी संप्रदाय की विरोत का सामना करना पड़ेगा अमुल मिटकरी ने देवेंद्र फणनविस का निशेत किया है या दोगाना निमंत्र इतना करना अनि पालत मंत्री स्टेज वर अस्तनना जान्यू पुर्वक अजित्दादांचा भाष्णाचा प्रोटोकॉल डावलन ये सुडाचा राजकारान भार्ती जन्ता पार्टी तेन्चे अध्यात्मिक आगाडी आन्ट्यामाग अस्तनारा मिन्दू बंजे देवेंद्र फणनविस विरोधी पक्षन के यांचे कड़ून जान्यू पुर्वक जालिला है देवेंद्र फण विसानना जसा भाषन देनेची हपापलेली एक प्रोटी तेन्चा मदे आहे कि मोधिजीन समोर माज़ प्रेजेंटेशन जाला तर आगामी कड़ा कदाची द मोधिजीन जागामी खेव शक्तो हाजो उसना आउसान ते आनता है त्यामुले एक लक्षात जिए देवेंद्र जी कि तुम्तों उसना उसान तस अगनाले व्यक्ति मंजी आजीद दादा नहीं अजीद दादार करने चीपद्ध थी अजीद दादाची आदमिस्टेशन आजीद दादाचा सभाव अजीद दादाचा पाषन है अब्यासित कुर्णा नी प्रभाँश जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंची जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाईए सुरुची